हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? मेरा नाम है Ankit Singh Panwar और आज हम आ चुके हैं Quick Rivision series के chapter number six S-Block elements में, जहां हम आज Quick Rivision करेंगे थ्रू एनसीईआरटी। सो इसमें मैंने दो हाईलाइटर्स का इस्तेमाल किया है। पहला है येलो हाईलाइटर, जिससे वो चीज़ डिनोट की गई है जिनकी प्रोबेबिलिटी बनती है क्वेश्चन पेपर में आने की। वहीं रेड हाईलाइटर से वो चीज़ डिनोट की गई है जिनसे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं प्रीवियस ईयर्स में। सो वक्त गंवाए बिना स्टार्ट करते हैं some important compounds of calcium. देखिए, सब इन कंपाउंड में सबसे पहला आता है कैल्शियम ऑक्साइड, इसको क्विक लाइम या सी ए ओ भी कहा जाता है। It is prepared on commercial scale by heating limestone. Limestone C A C O three को हीट करने में कैल्शियम ऑक्साइड बनेगा और C O two as a by product बाहर निकल जाएगा। आगे the carbon dioxide is removed as soon as it is produce to enable the reaction to produce to complete to proceed to completion. यानी जितनी जल्दी जैसे ही हीट किया जाता है, जैसे ही कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस किया जाता है, उसको वैसे ही रिमूव कर दिया जाता है जी बहुत जल्दी, ताकि जो रिएक्शन है वो फॉरवर्ड ही चलता रहे। बिकॉज क्या होता है ना, हमने एक ली चैटलियर प्रिंसिपल समझा है जिसमें ये कहते हैं कि प्रोडक्ट की साइड से कभी कंसनट्रेशन हटता जाता है, यानी प्रोडक्ट की साइड से कभी जो सी ओ टू है, जैसे मान लीजिए सी ओ टू ये प्रोडक्ट ही है तो वो हटता जाता है, तो जो रिएक्शन है वो फॉरवर्ड साइड चलता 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 जाता है। अब बात आ जाती है slaking of lime. The addition of limited amount of water breaks the lump of lime, इसे कहते हैं स्लैकिंग ऑफ लाइम। यानी वाटर मिला के जो कैल्शियम ऑक्साइड के स्लैंक होते हैं या फिर जो लंप होते हैं बड़े बड़े लट्ठे पत्थर पत्थर जैसे, उसे स्लैकिंग ऑफ लाइम कहते हैं। और being a basic oxide it combines with acidic oxides at high temperature. यानी ये एक बेसिक ऑक्साइड है, कैल्शियम ऑक्साइड, कैल्शियम का ऑक्साइड है तो ये तो बेसिक होना ही चाहिए। Then it is a basic oxide और ये एसिड से एसिड ऑक्साइड ऑक्साइड जैसे एस आई ओ टू इनसे रिएक्ट करता है हाई टेम्परेचर पे। अब सी ए ओ पर एस आई ओ टू ये फ्लक्स का काम करते हैं और C A S I O three बनता है, जो कोई क्वेश्चन पूछा जा चुका है प्रीवियस ईयर्स में। अब वहीं ये पी फोर ओ टेन से रिएक्शन करके C A three P O four whole twice बनाता है। यूजेस की बात कर लीजिए तो ये कि इंपॉर्टेंट प्राइमरी मटेरियल होता है फॉर मैन्युफैक्चरिंग ऑफ सीमेंट और चीपेस्ट फॉर्म ऑफ एल्काली होता है, सबसे सस्ता पड़ता है यही फॉर्म ऑफ एल्काली। वहीं manufacture of sodium carbonate from caustic soda, तो सोडियम कार्बोनेट होता है N A two C O three, उसके फॉर्मेशन के लिए भी यूज़ होता है कॉस्टिक सोडा से। And it is employed in the purification of sugar, sugar के प्यूरिफिकेशन में भी यूज़ होता है और मैन्युफैक्चर ऑफ डाई स्टफ्स में भी यूज़ होता है। अब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की बात कर लेते हैं। Calcium hydroxide is prepared by adding quick water to quick lime, यानी क्विक लाइम में वाटर मिला दो तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बन जाता है। The aqueous solution is known as lime water, इसका जो एक्वस सॉल्यूशन है उसे लाइम वाटर कहा गया। वहीं the suspension of slaked lime in water is known as milk of lime, यानी इसका ही सस्पेंशन कर दिया गया तो वो मिल्क ऑफ लाइम हो जाता है। When carbon dioxide is pass through lime water it turns milky, यानी कार्बन डाइऑक्साइड कभी इस कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के थ्रू पास कर दिया जाए तो ये मिल्की हो जाता है because of formation of calcium carbonate, calcium carbonate बन जाता है। जैसे कभी इसके एक सॉल्यूशन में हमने सी ओ टू पास कर दी गई तो ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बना लेता है। अब the milk of lime reacts with chlorine to form hypochlorite, a constituent of bleaching powder. यानी ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड क्लोरीन से रिएक्शन करके, क्लोरीन से रिएक्शन करता है, जैसे ये सी ए सी एल टू बनता है, कैल्शियम हाइपोक्लोराइड भी बनाता है, जो कि ब्लीचिंग पाउडर का एक कंस्टिट्यूएंट होता है। It uses, it is use in preparation of mortar, mortar में यूज़ होता है, बिल्डिंग मटेरियल बनाने में भी यूज़ होता है। Then it is use in white wash due to disinfected nature. इसका डिसइनफेक्टेंट नेचर अच्छा होता है तो इसको वाइट वॉशिंग में भी यूज़ किया जाता है। वहीं it is use in glass making and tanning industries, in preparation of bleaching powder for purification of sugar, यानी प्यूरिफिकेशन ऑफ शुगर और प्रिपरेशन ऑफ ब्लीचिंग पाउडर में भी यूज़ होता है ये। अब बात आ जाती है कैल्शियम कार्बोनेट की। तो calcium carbonate occurs in nature in several forms like limestone, chalk, marble, यानी ये बहुत सारे फॉर्म्स में यूज़ होता है, बना रहता है, मतलब जो अपनी नेचर है उसमें प्रेजेंट होता है। जैसे चौक, चौक जो यूज़ होती है, चौक में भी कैल्शियम कार्बोनेट ही होता है। It can be prepared by passing C carbon dioxide through slaked lime, यानी मैंने बता दिया था कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से कभी सी ओ टू बनाते हैं, सी ओ टू पास करते हैं तो उससे कैल्शियम कार्बोनेट बनाते हैं, कैल्शियम कार्बोनेट बन जाता है। Sodium carbonate to calcium chloride से भी कभी सोडियम कार्बोनेट में कैल्शियम क्लोराइड भी मिला दिया गया है। ये कि ये मैंने पिछले लेक्चर में समझाया था कि कैल्शियम क्लोराइड से कभी रिएक्शन करवा दिया जाए सोडियम बाइकार्बोनेट का, तो वहाँ पे S C A C O three का फॉर्मेशन हो जाता है। अब excess of C O, C carbon dioxide should be avoided in since it leads to the formation of water soluble calcium hydrogen carbonate. कभी एक्सेस ऑफ सी ओ टू कभी यहाँ बन गया तो उसके कारण क्या होता है कि ये कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट बनाने की बना, बना दे, बना सकता है, इसलिए यहाँ अवॉइड किया जाता है सी ओ टू का हाई कंसंट्रेशन। वहीं यूसेज की बात कर लीजिए, देखिए यूसेज में सबसे है कि ये बिल्डिंग मटेरियल में यूज़ होता है, वहीं in manufacture of quick lime में होता है। And <clears throat> calcium carbonate along with magnesium carbonate is use as flux, यानी ये फ्लक्स मैंने बताया था calcium C A O plus S I O two C A S I O three, तो ये एक फ्लक्स की तरह भी यूज़ होता है। Then C S C S C O three is use for high quality paper, मतलब manufacture of high quality paper में भी यूज़ होता है। वहीं एज ए एंटी एसिड या माइल्ड एब्रेसिव भी यूज़ होता है टूथपेस्ट में। अब बात आ जाती है कैल्शियम सल्फेट, सल्फेट जिसे हम प्लास्टर ऑफ पेरिस भी कहा जाता है, जिसका फॉर्मूला है C A C O three dot half S two O. तो ये क्या होता है, ये है हेमीहाइड्रेट ऑफ जिप्सम। जिप्सम जो होता है C A C O three dot two S two, उसका हेमीहाइड्रेट होता है। इसमें क्या होता है कि हीट कर दिया जाता है थ्री नाइन्टी थ्री केल्विन पे, जहाँ से ये वाटर अपना वाटर लूज कर देता है, वो सिर्फ आधा मोलिक्यूल बचता है और C A C O three dot half S two O, जिसे हम कैल्शियम सल्फेट भी कहते हैं। इसे सी ए सी थ्री, देखिए सी ए सब जब इसका वाटर क्रिस्टलाइजेशन होता है, निकलता है, तो ये।
C A C O three बनता है, जिसे, जिसमें anhydrous C A C L C O मतलब जो C S O three बनता है एस ओ फोर। यहाँ बात कर लीजिए, जैसे anhydrous C A C A S O four को हम डेड बर्न प्लास्टर भी कहा जाता है। अब it has remarkable properties of setting setting with water, यानी इसकी सबसे अच्छी प्रॉपर्टी ये होती है कि ये वाटर के साथ मिक्स होकर सेट हो जाता है, हार्डन हो जाता है। Uses the largest use of plaster plaster Paris is is used in building industry as well as in plasters. यानी इसका सबसे बड़ा यूज़ तो बिल्डिंग मटेरियल, देखिए जो आपकी वॉल होती है घर बनाने उसमें यूज़ होता है, वहीं दूसरा as well as plasters, plasters में भी यूज़ होता है। और जैसे कभी आपकी बॉडी में बोन टूट जाए या फ्रैक्चर हो जाए तो जो क्रैक पार्ट होता है उसको इमूवेबल बनाने के लिए, यानी वो वहीं जमा रहे ताकि वो अपनी पोजीशन को गेन कर पाए, वापस वो बन पाए, उसके कारण यहाँ क्या होता है कि हम प्लास्टर ऑफ पेरिस आ, आगे पीछे जैसे उसके ऊपर रेपअप कर देते हैं और प्लास्टर ऑफ पेरिस का पट्टा चढ़ा देते हैं। आगे सीमेंट की बात कर लेते हैं। Cement is an important building material. इसे पोर्टलैंड सीमेंट भी कहा जाता है because it resemble with the natural limestone, lie natural limestone quarried in the Isle of Portland. यानी यहाँ पे ये रिसेंबल करता है नेचुरल लाइमस्टोन से। पोर्टलैंड इंग्लैंड में होता है, इसलिए इंग्लैंड जिस जगह से ये ऑब्टेन किया वहाँ से रिसेंबल करता है उस लाइमस्टोन से, तो इसके कारण इसे पोर्टलैंड सीमेंट भी कहा गया। वहीं cement is a product obtained by combining a material rich in lime C A O with other metal such as clay which contain silica along with oxides of aluminium, iron and magnesium. यानी इसमें कैल्शियम ऑक्साइड भी होता है, सिलिकॉन ऑक्साइड होता है, along with aluminium oxides, iron या मैग्नीशियम ऑक्साइड भी होते हैं। तो यहाँ पे और ये जो इसके आगे ये दे रखा कॉन्स्टिट्यूएंट, इसमें क्या क्या कितना कितना परसेंटेज होता है, जैसे S I O two twenty five percent, calcium oxide fifty to sixty percent, aluminium oxide, magnesium oxide, iron oxide and sulphur oxides भी होते हैं। एंड जो रेशियो बिटवीन सिलिका और L two L two O three, general मतलब यहाँ पे जो सिलिका ऑक्साइड है एस आई ओ टू और एल टू ओ थ्री है, उनमें भी जो रेशियो होता है वो लगभग टू पॉइंट फाइव का बीच में बिटवीन रहना चाहिए। वही quick lime and total of the silicon oxide, जो क्विक लाइम वो uh, और जो से एस आई ओ टू है क्ले, उन दोनों में भी जो रेशियो होना चाहिए, या एल्यूमिनियम ऑक्साइड या आयरन ऑक्साइड, ये सारी ऑक्साइड्स के बीच में calcium oxide to to the मतलब या तो एक तरफ कैल्शियम ऑक्साइड और दूसरे सारी जो ऑक्साइड्स होती है उनका जो रेशियो होता है वो ऑलमोस्ट फोर के बराबर होता है, फोर इस टू वन का वैल्यू। अब यहाँ वन इस टू फोर का, अब यहीं बात आ जाती है व्हेन, माफ़ कीजिएगा वो फोर इस टू वन ही रेशियो था। अब when <clears throat> clay and limestone are strongly heated together they fuse and react to form cement clinker. यानी कभी हम यहाँ पे क्ले और लाइमस्टोन को दोनों को एक साथ मिला के हीट करेंगे, स्ट्रांगली एक साथ हीट करेंगे तो वो फ्यूज़ हो जाएंगे एक दूसरे में और एक प्रोडक्ट बनाते हैं जिसे हम सीमेंट क्लिंकर कहते हैं।
देन आती है सेटिंग ऑफ सीमेंट की बात कर ली जाए तो when mixed with water the setting of cement takes place to give hard mass, यानी वाटर के साथ मिल जाता है सीमेंट तो वो एक हार्ड मास का फॉर्मेशन करता है। This is due to the hydration of molecules of the constituents and their rearrangement, यानी जो सीमेंट मॉलिक्यूल्स होते हैं वो उनका हाइड्रेशन होता था, वाटर से वो रिएक्ट करते हैं तो हाइड्रेशन होगा और उनका रीअरेंजमेंट हो जाएगा। रीअरेंजमेंट हम कराते हैं ना घर में, जब सीमेंट होती है तो उसमें पानी मिलाते हैं और उसको घोल घोलते हैं। This is then this the purpose of adding gypsum is only to slow down the process of setting of cement. यानी क्या होता है कि जब हम सीमेंट को सेट करवाते हैं करते हैं, जब उसको पानी में मिक्स करवाते हैं, पानी के साथ मिक्स करके उसको उसका मांस बनाते हैं, तो तब ये क्या होता है इसमें जिप्सम भी मिला दिया जाता था, जिससे क्या होता है कि जो जो सीमेंट की सेटिंग प्रॉपर्टी वो थोड़ी सी लेट हो जाती, ताकि हम उसको री क्या होता है ना कि एकदम से कभी हार्ड मास हो गया तो फिर वो यूजलेस हो जाता है, हमें मिलाने का टाइम ही नहीं मिलेगा और वो हार्ड मास बन जाएगा। इससे अच्छा होता क्या होता है कि हम मिलाते हैं तो जनरली वो पहले थोड़ा सेमी सॉलिड टाइप रहता है, थोड़ा हाफ लिक्विड हाफ सॉलिड, तब जाके वो फिर हम उसको बिल्डिंग मटेरियल में जाते हैं, फिर उसको जहाँ पे बीम, जैसे मान लीजिए कोई बीम बनवाते हैं अपने घर में तो उसमें फिर कर देते हो, तो उससे क्या होता है कि वो एक टाइम लेता है अपना और उसमें सेट हो जाता है। आगे बात करते हैं biological importance of magnesium and calcium की बात कर ली गई तो यहाँ पे the daily requirement in human body is लगभग 200 से 300 एम जी हो गई किसकी, यहाँ पे कैल्शियम की। तो कैल्शियम यहाँ मतलब यहाँ पे क्या होता है कि जो मिनरल अमाउंट उसके लगभग 200 से 300 एम जी यूज़ होता है डेली, मतलब इतनी रिक्वायरमेंट होती है। वहीं all enzyme that utilize ATP in phosphate transfer require magnesium as a cofactor, यानी जितने भी जो भी एटीपी मॉलिक्यूल होते हैं तो एटीपी एटीपी में क्या होता है फॉस्फेट का ट्रांसफर रिक्वायर होता है, तो जहाँ पे भी फॉस्फेट का रिक्वायरमेंट होगा, ट्रांसफर रिक्वायरमेंट होगा, वहाँ पर मैग्नीशियम एज ए कोफैक्टर काम करेगा। एंड क्लोरोफिल में तो मैग्नीशियम होता ही है, इधर हमने कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री में पढ़ा ही है कि जो क्लोरोफिल है is the coordination compound of magnesium. And इसके देखिए जो कैल्शियम होता है वो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है न्यूरोमस्कुलर फंक्शंस में। वहीं the calcium concentration in plasma जो कि लगभग हंड्रेड मिलीग्राम पर लीटर होता है। अब इसी के साथ ये चैप्टर समाप्त होता है और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। धन्यवाद।